सम्मानित मुल्क के मालिकों, मैं बौद्ध भिक्षु सुमित रतन। पूरे देश में चर्चा है इस समय दयाप्रकाश सिन्हा, दया शंकर सिन्हा, जो छियासी साल जिनकी उम्र है, आईएएस हैं, उत्तर प्रदेश के कासगंज जिले में उनका जन्म हुआ है। वर्तमान में वो नोएडा सेक्टर सोलह में रहते हैं। उनकी रुचि लेखन की है, इतिहासकार की रुचि है, उन्होंने कई नाटक लिखे हैं। और अभी हाल ही में एक मूर्ख पत्रकार ने एक मूर्ख नाटककार का इंटरव्यू लिया और इस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि औरंग औरंगजेब जैसा था सम्राट अशोक। मुसलमानों की आड़ में श्रमण परंपरा के राजा महाराजाओं को, सम्राटों को अपमानित करने का ये क्रम ये बहुत पहले से संघी परंपरा के लोग कर रहे हैं। अपने धर्म के लिए, अपने मजहब के लिए, अपनी विरासत के लिए, अपनी संस्कृति के लिए अगर कोई इनसे हटकर के काम करता है तो ये उसे अपमानित करते हैं, उसकी बेइज्जती करते हैं, भारतीय संस्कृति में उसे शर्मसार करते हैं, उसके चरित्र पर लांछन लगाते हैं। इस्लामिक परंपरा के अनुसार औरंगजेब ने किसी मौलाना से पूछिए तो बहुत अच्छा किया था। और अगर कोई गुलाम ब्राह्मणों का सम्राट राजा रहा हो और उसने उनके अनुसार किया हो तो दया शंकर सिन्हा जी से पूछ लीजिए, उन्होंने बहुत अच्छा किया होगा। आदरणीय, आप बुजुर्ग हैं, बड़े बूढ़े हैं, अब आप मरने वाले हैं, दो चार साल में चले जाएंगे, संसार से विदा हो जाएंगे, लेकिन कम से कम जब व्यक्ति मरने वाला होता है, संसार छोड़ने वाला होता है, तो उसके मुख से सत्य वचन निकलने लगते हैं। मैं चाहता हूं आदरणीय दया शंकर सिन्हा जी, आपकी छियासी साल उम्र है, एक जिक्र करना चाहता हूं, छियासी साल के एक और व्यक्ति हैं, उनका नाम नंद कुमार बघेल है, भूपेश बघेल जी के पिताजी हैं। अगर वो कुछ कहते हैं तो तुमसे बर्दाश्त नहीं होता है, और तुम क्या सोचते हो कि तुम हमारे सम्राटों पर, हमारी विरासत पर, हमारे राजा महाराजाओं पर आरोप लगाओगे, उनका चरित्र लांछन करोगे तो हम शांत बैठेंगे। मैं अपील करता हूं जिंदा लोगों से, समतावादी, मानवतावादी, सम्राट अशोक के प्रति आस्था रखने वाले लोगों से, खास तौर से सम्राट अशोक क्लब के लोगों से, कि वो कासगंज में सिन्हा जी के घर पर जाने का काम करें और नोएडा।
साथियों, National Janmanch को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी को बजाएं।